क्या आपने कभी पाँच मिनट में डोसे का बैटर तैयार करके डोसा बनाया है? वो भी बिल्कुल परफेक्ट। तो नहीं बनाया तो वीडियो पूरी देखिएगा किस तरीके से मैं पाँच मिनट में डोसे का बैटर बनाऊँगी और बिल्कुल परफेक्ट क्रिस्पी डोसा बनने वाला है। और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें। चलिए देखते हैं आज की ये पाँच मिनट में बनने वाली डोसे की रेसिपी। और इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो कप के करीब सूजी ली है और यहाँ पर जो सूजी है आप कोई भी ले सकते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पर आधा कप बेसन लिया है, आधा कप ही यहाँ पर मैंने चावल का आटा लिया है। सभी चीज़ों को मैंने ग्राइंडिंग जार में डाल के अच्छे से ग्राइंड कर लिया है ताकि सारी चीज़ें प्रॉपर मिक्स हो जाए, थोड़ा सा ये फाइन भी हो जाए। इसके बाद इस पूरे मिक्सचर को मैं निकाल देती हूँ एक बोल में। और ये जो बैटर है पाँच मिनट में बनता है। आप चाहें तो ये जो मैंने मिक्सचर बनाया है इसे आप स्टोर करके भी रख सकते हैं जब आपको इंस्टेंट डोसा बनाना हो। इसके बाद यहाँ पर मैंने दो से तीन चुटकी के करीब मीठा सोडा और साथ में नमक ऐड किया है। एक कप पानी और एक कप यहाँ पर दही डाल देंगे, अच्छे से मिलाएँगे। और यहाँ पर जब हम पानी की ज़रूरत पड़ेगी तो पानी हम थोड़ा सा और यूज़ करेंगे। यहाँ पर मैंने थोड़ा ही पानी डाला था, तो यहाँ पर टोटल दो कप पानी और एक कप मैंने दही डाला था, जिससे कि हमारा बैटर बिल्कुल परफेक्ट बन जाता है। और ये देख सकते हैं कि बैटर की कंसिस्टेंसी ऐसी रहनी चाहिए। और बिल्कुल आप देख सकते हैं जैसे हम दाल चावल का बैटर बनाते हैं बिल्कुल वैसा ही स्मूदी सा बिल्कुल हमारा ये जो बैटर है बन के तैयार हुआ है। और आप फटाफट से ये बैटर बनाकर तुरंत ही इसके डोसे बना सकते हैं। डोसा बनाने के लिए तवा मैंने गर्म कर लिया है। इसे इस तरीके से थोड़ा सा हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। इसके बाद हम पानी के छींटे मार देंगे जिससे कि थोड़ा जिसका टेम्परेचर है थोड़ा सा मेंटेन हो जाए, बैलेंस हो जाए। इसके बाद मैंने इसे अच्छे से क्लीन कर दिया है और अब बनाते हैं डोसा। तो जो पाँच मिनट में बैटर हमने बनाया है उसका डोसा आप देख सकते हैं कैसा बना है और बिल्कुल परफेक्ट डोसे जैसा ही बैटर बनके तैयार हुआ है और बहुत ही अच्छा स्मूथ सा तवे पे फैलता है। आप देख सकते हैं मैंने इसे राउंड राउंड करके अच्छे से इसे फैला दिया है। तो दो लैडल फुल मैंने यहाँ पर बैटर लिया था और इसे फैला दिया है। इसके बाद यहाँ पर मैं डाल देती हूँ किनारों पे थोड़ा सा ऑयल, घी, बटर जो भी आप डालना चाहें यहाँ पर डाल सकते हैं। अगर आप डोसे को बटर में बनाते हैं तो डोसा जो है बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनता है और साथ ही साथ टेस्टी भी बनता है। तो आप यहाँ पर मैंने डाल दिया है गन पाउडर डोसे के ऊपर, आप चाहे तो आलू का मसाला डाल सकते हैं। और देख सकते हैं कि कितना प्यारा कलर आया है। पाँच मिनट से भी कम टाइम लगा इसे सीखने में। बहुत ही पतला सा हमारा ये डोसा बन के तैयार हुआ है। कलर आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट कलर आया है। तो इस तरीके से आप पाँच मिनट में ये डोसा बना सकते हैं। मैं इसे दिखाती हूँ कितना क्रिस्पी बना है। तो यहाँ पर डोसे को मैं फोल्ड कर लेती हूँ इस तरीके से। और अगर ये क्रिस्पी नहीं होता तो इस तरीके से पूरा अच्छे से फोल्ड नहीं होता और किनारों से ये लटक जाता। तो क्रिस्पी की पहचान है कि आप देख सकते हैं डोसा बिल्कुल स्पैचुला के ऊपर स्ट्रेट रखा हुआ है। और यहाँ पर मैं दू, दूसरा डोसा भी बना के दिखाती हूँ कि एक ही डोसा नहीं, आपके सारे डोसे बहुत अच्छे परफेक्ट बनने वाले हैं। ये देखिए मैंने दूसरा भी बना लिया है और किनारों पे फिर से मैं तेल घी कुछ भी डाल देती हूँ। और इसके बाद इस तरीके से आप इसे बनाने के बाद निकाल लीजिए। तो सारे डोसे बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे, बिल्कुल क्रिस्पी और प्यारा सा कलर भी आएगा। ये देखिए कितना प्यारा कलर आया है। तो इस तरीके से आप सभी डोसे बना सकते हैं। तो आपको दाल चावल भिगोने की कोई ज़रूरत नहीं है। साथ ही साथ जो हमने ये बैटर बनाया है इसका जो मिक्सचर था आप पहले से बना के रख लीजिए और सिर्फ पानी और दही ऐड करके डोसा बना सकते हैं। तो इस तरीके से आप डोसा बनाइए और बिल्कुल कलर देख सकते हैं कितना प्यारा सा आया है। तो इस तरीके से आप डोसा बनाइए और पाँच मिनट में डोसे को सभी को बनाकर भी खिलाइए, एंजॉय कीजिए, साथ ही साथ फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिए रेसिपी।
मेरे साथ कमेंट करके शेयर कीजिए कि पाँच मिनट वाली डोसे की रेसिपी आपको कैसी लगी। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.